अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे UP DElEd BTC admission 2024 latest update के बारे में। तो आज हमारी तारीख हो चुकी है 26 नवंबर 2024 की। बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की आवेदन स्थिति क्या है। जी हाँ दोस्तों, छात्रों के लिए क्या बड़ी खुशखबरी रहने वाली है तो इसको भी हम देखेंगे। क्या डेट को एक बार और बढ़ाया जाएगा? जी हाँ, 25 अक्टूबर तक ही हमारी आवेदन की फाइनल प्रक्रिया चली है और आज एक महीना बीत चुका है कंप्लीट, और आज हम 26 नवंबर को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अब आगे क्या होने वाला है। ठीक है, एक बार ऑफिशियल वेबसाइट भी हम आपको दिखा दें। ठीक है, दिन देख सकते हैं 26 नवंबर दिन है मंगलवार। तो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट में आते हैं, UP DElEd registration पर क्लिक करते हैं। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं और भी चीज़ें यहाँ पर शो हो रही हैं। तो इनकी वेबसाइट इस समय थोड़ा सा स्लो चल रही है, लगता है कुछ काम चल रहा है। देखिए जब कुछ वर्क होता है ना तो ये सही है। यहाँ पर DElEd एक्टिविटी में अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो देख सकते हैं भाई वेबसाइट कुछ ज़्यादा ही स्लो है इनकी। तो यहाँ पर नो your rank आ रहा, pay seat allotment, fees, choice filling, allotment result. ठीक है, रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया कंप्लीट हो गई। उसके बाद हमें अपनी स्टेट रैंक ही देखना है। यहाँ पर देख सकते हैं अबाउट काउंसलिंग को लेकर क्या न्यूज है। ठीक है, तो यहाँ पर भी पेज ही लोड हो रहा है। तो फिलहाल अगर यहाँ पर नो your rank पर क्लिक करेंगे तो अभी ये ओपन नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब यही है कि अभी आपको और वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो लास्ट डेट थी सबमिट कंप्लीट रजिस्ट्रेशन या प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म की 25 अक्टूबर। एक महीने से ज्यादा का समय अब बीत चुका है, लेकिन कुछ हो नहीं रहा। चलिए हम लोग वीडियो में वापस आते हैं। आप लोग के हर एक कमेंट का आंसर इस वीडियो में किया जाएगा। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो आपके ढेर सारे सवाल रहते हैं, हर एक सवाल का आंसर किया जाएगा कि सर क्या करना है आगे, कैसे क्या हो सकता है, कितना और समय लगेगा। एक और अच्छी खबर हम आपके लिए पहले आपके सामने रहे, छात्रवृत्ति के लिए 13 जनवरी तक कर सकेंगे आवेदन। जी हाँ दोस्तों, समाज कल्याण विभाग ने 9 से 10वीं के विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति आवेदन की संशोधित समय सारिणी जारी कर दी है। ठीक है, अब विद्यार्थी 13 जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर 15 जनवरी तक फाइनल प्रिंट ले सकेंगे। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं। तो फिलहाल यहाँ पर डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। आप लोग की जो पहली क्लास स्टार्ट होनी थी 12 दिसंबर से होने वाली थी। अगर सब कुछ सही रहता तो आप आराम से स्कॉलरशिप का फॉर्म भर पाते। तो फिलहाल अभी तो मौका मिला है, देखते हैं क्या होता है तब तक। यूपी की बिजली व्यवस्था निजी हाथों में दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जब बात प्राइवेटाइजेशन की आती है ना तो बहुत ही मतलब आपको बिल्कुल नहीं अच्छा लगता होगा। सारा काम देखिए गवर्नमेंटेड होना चाहिए। आगरा नोएडा में निजी कंपनी कर रही है बिजली वितरण। ठीक है, तो देखते हैं क्या होता है फिलहाल। उसके बाद अब जूनियर हाई स्कूल में जल्द शुरू की जाएगी चयन की प्रक्रिया। ये वैकेंसी दोस्तों काफी लंबे समय से फंसी पड़ी है। देख सकते हैं जो ये वैकेंसी है ना, इसका एग्जाम पता कब हुआ था? देखिए जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती का विज्ञापन 2021 में आया था, 2021, आज चल रहा है 2024 का अंत। ठीक है, 2021 से 2024, जिसके तहत प्रधानाध्यापक के 390 व सहायक अध्यापक के 1507 पदों पर भर्ती होनी थी। इसके लिए अक्टूबर 2021 में परीक्षा कराई गई थी और नवंबर 2021 में रिजल्ट भी आ गया था। हालांकि परिणाम में गड़बड़ी को लेकर कई अभ्यर्थी न्यायालय चले गए और चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रक्रिया बीच में ही रोक दी गई। उच्च न्यायालय ने 15 फरवरी 2024 को समस्त रिट खारिज करते हुए भर्ती मांग प्रशस्त कर दिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो ठीक है, इस पर हम लोग ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन कितने लंबे समय से बच्चे इंतजार कर रहे हैं 2021 से 2024, ये हमें बस आपको बताना था कि अभी आपके यहाँ लेट हो रहा है तो आप लोग के अंदर बिल्कुल हो रहा होगा क्या हो रहा है, इतना लेट हो रहा है, ठीक है, थोड़ा सब्र करने की हिम्मत आएगी। स्टेट रैंक, ये हमारा मेन पॉइंट यही है वीडियो का, ठीक है। तो मेन पर्पस यही है कि स्टेट रैंक कब तक आएगी, क्योंकि स्टेट रैंक के बाद ही अब आगे का कोई प्रोसेस शुरू हो पाएगा। बिना स्टेट रैंक के कुछ काम होना नहीं है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए स्टेट रैंक होगा। deled काउंसलिंग का शेड्यूल क्या होने वाला है, ठीक है। देखिए, अगर स्टेट रैंक आ जाती है छब्बीस जन नवंबर को, ठीक है, तो स्टेट रैंक सत्ताईस मतलब काउंसलिंग की प्रक्रिया सत्ताईस नवंबर से शुरू हो जाएगी। बस इतना ही आपको टाइम मिलेगा। तो इसीलिए आपको हर एक दिन अपडेट में बने रहना चाहिए कि कभी भी स्टेट रैंक आ सकती है, कभी भी समय बदल सकता है। और अगर आपकी रैंक एक से बीस हज़ार के अंदर होगी और अगर आपने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया, जब सेकेंड राउंड में आएंगे तब तक सारी सीटें सरकारी की बुक हो चुकी होंगी, ठीक है। हमें पता है कि ये वीडियो बहुत से बच्चों के पास नहीं पहुंच पाती, कुछ ही बच्चे इस वीडियो को देख पाते हैं। सोचे तीन लाख से ज़्यादा आवेदन है, कभी आप वीडियो में देखते हैं कि एक लाख व्यू भी आया हो, नहीं आता ना, दस हज़ार व्यू भी नहीं आ पाता मुश्किल से। उसका रीज़न क्या होता है, वीडियो काफ़ी कम बच्चों तक जाती है, तो होता भी यही कि बहुत से बच्चों को पता नहीं चलता। देखिए आज भी छब्बीस नवंबर 2024 को भी बहुत से बच्चे चाहते हैं कि डेट, लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया जाए, मतलब एक बार और आवेदन का मौका दिया जाए। अब आपको लगता होगा यार कितनी बार मौका मिले, इतनी बार तो मौका मिल चुका है, अब क्यों मिले, ठीक है, क्योंकि आज भी बहुत से बच्चे उस वीडियो को नहीं देख पाते जब आवेदन की प्रक्रिया चलती है, ठीक है। चलिए पहले कमेंट्स को देखते हैं। अगर deled सर्टिफिकेट दो साल में नहीं मिलेगा तो क्या बीपीएससी दे पाएंगे, और क्लियर हो जाता तो बीपीएससी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे होगा, ठीक है। डोमिसाइल क्या होता है? डोमिसाइल आपका निवास प्रमाण पत्र होता है। तो देखिए बिहार के जो बच्चे हैं अदर स्टेट के, देखिए पहले उत्तर प्रदेश में क्या था deled का रूल आपको पता है, UP DElEd 2023 में क्या रूल था? पिछले साल तक ये रूल था कि जो बच्चे यूपी के हैं सिर्फ वही बच्चे deled कर सकेंगे, लेकिन 2024 में नियम में संशोधन किया जाता है और अब की बार, ठीक है, कोई भी बच्चा, चाहे वो अदर स्टेट का, चाहे बिहार का हो, चाहे दिल्ली का हो, चाहे किसी भी राज्य का हो, उसको आवेदन का मौका दिया जा रहा है। मतलब UP then other other state के बच्चों को मौका दिया जा रहा है। तो बिहार में जब नौकरी आ रही तो वहाँ के बच्चों का कहना है कि भैया अब वैकेंसी है ना, तो बाहरी बच्चों को मौका ना दिया जाए। जैसे काफ़ी ज़्यादा यूपी के बच्चे बिहार में जाकर सेलेक्ट होते हैं, ये देखिए, ठीक है।
तो यहाँ पर बच्चों का सवाल है, क्या यह बात सही है कि राज्य में डोमिसाइल नीति लागू न होने से बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों की संख्या शिक्षक बहाली में तुलनात्मक अधिक है? देख सकते हैं बच्चों के ढेर सारे सवाल हैं वहाँ पर। और बिहार में जब टीचर की शादी हो रही, शिक्षा का जलवा देखिए भैया, ठीक है, स्टार्टिंग में पर लिख के आ रहा बीपीएससी टीचर, मतलब कुछ भी, ठीक है। तो अगर आप लोग टीचर बनेंगे तो फिर काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, इज्जत आपको मिलेगी। सर मेरा 218 नंबर है, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं? 218 पर बहुत ही कम चांस है, एससी और एसटी में ही चांस है, बाकी अन्य कैटेगरी में सोचना भी नहीं, मतलब जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, ठीक है। आप बेहतर है कि सिर्फ deled की ही बात करें, deled कम बिहार का न्यूज़ ज़्यादा देते हैं। देखिए बिहार की न्यूज़ इसलिए देते हैं क्योंकि बिहार में बिहार से ज़्यादा यूपी के बच्चे जाकर सेलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो आप लोग का वहाँ जलवा है, ठीक है, बिहार में। तो अब जहाँ पर वैकेंसी आ रही, नौकरी आ रही, वहाँ की बात करना बेहद जरूरी है, क्योंकि आप लोग deled करेंगे क्यों, नौकरी पाने के लिए ना, ठीक है। बेरोजगार रहने के लिए थोड़ी ना deled का कोर्स करना है कि भैया एक डेढ़ लाख रुपए फंसा दें यहाँ पर और उसके बाद कुछ ना हो। सर एडमिशन होगा या नहीं? होगा, यस होगा, एडमिशन होगा। मैं एंट्रेंस एग्जाम नहीं दिया हूँ, मेरा रजिस्ट्रेशन हो गया है, एडमिशन हो जाएगा या नहीं सर? देखिए उत्तर प्रदेश में एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, यूपी में मेरिट के आधार पर आपका एडमिशन होता है, ठीक है। सर काउंसलिंग डेट कब आएगा? देखिए बारहवीं वर्सेस 12TH वर्सेस ग्रेजुएशन का मामला कोर्ट में लंबित है, ठीक है। या तो पीएनपी बारहवीं के छात्रों को मौका दे, तुरंत आज के आज स्टेट रैंक आ जाए, लेकिन उससे पहले इनको एक बार और रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू करनी पड़ेगी ताकि बारहवीं के बच्चे को मौका मिल सके। या तो इनको बारहवीं के बच्चों को मौका नहीं देना है तो कोर्ट में अपील करनी पड़ेगी उससे हाई बेंच में, ताकि मामले में स्टे लग सके और आगे एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो सके। सर मेरा 219 है, एससी है। जी हाँ, चांस आपका बनेगा क्योंकि एससी कैटेगरी है। बहुत लेट हो रहा है एडमिशन में। कब 12th वालों को मामला समाप्त होगा? ठीक है, देखिए मामला ये कभी खत्म नहीं होगा, मामला खत्म तब होगा जब मामला सुप्रीम कोर्ट से फाइनल होगा, ठीक है। तो मामला तो खत्म नहीं हो पाएगा फिलहाल। बहुत ज़्यादा ये हो सकता है कि जो सिंगल बेंच का फैसला है उस पर स्टे लग जाए, ठीक है, उसके बाद आगे एडमिशन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाए। भाई क्या बीएससी या बीए की अभी 2024 में डिग्री नहीं है ओरिजिनल वाली, तो क्या इसकी भी नीड होगी? 1 ईयर वेट करना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं नीड होगी, इसके लिए प्रोविजनल दे देंगे ना, प्रोविजनल सर्टिफिकेट जो हमने आपको बता रखा है, ठीक है। बाकी डिग्री जब आएगी तब की तब देखना। सर मेरा टोटल 229 है, ओबीसी डाइट का चांस है क्या? ओबीसी कैटेगरी है इसलिए चांस थोड़ा कम है, ठीक है। एससी होता एसटी होता तो आराम से आपको डाइट कॉलेज मिलता। देखते हैं क्या होता है। सर हम बिहार से हैं, मेरा रजिस्ट्रेशन हो गया है, एडमिशन कब तक होगा? ग्रेजुएशन भी हो गया, ठीक है, थोड़ा इंतजार कर लीजिए स्टेट रैंक का। सर क्या बिना रजिस्ट्रेशन डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा प्राइवेट कॉलेज में? Please reply sir. देखिए डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा, लेकिन उसके लिए पैसा बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। तो कुछ माइनॉरिटीज़ के कॉलेज लखनऊ में अगर आप आएंगे तो वहाँ मिल जाएंगे, लेकिन पैसा ज़्यादा लगेगा। सर मेरा 230 है जनरल से, प्लस ई डब्ल्यू एस है। जी हाँ, पिछले साल तो आपको मतलब कॉलेज मिल गया था ई डब्ल्यू एस में 230 के करीब तक। देखते हैं इस बार क्या होता है। deled का एग्जाम कब है? ठीक है, इंतजार करिए, दिसंबर लास्ट या जनवरी में। 226 नंबर ई डब्ल्यू एस डायरेक्ट मिलेगा कि नहीं? मुश्किल है आपके लिए। सर मुझ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम, ठीक है, टाइम एंड वर्क में होती है, पर अब समझ में आया है। Thank you so much sir. चलिए आपका welcome है। सर मेरा 225 है जनरल से, सरकारी कॉलेज मिल जाएगा? जनरल से तो बिल्कुल भी चांस नहीं रहेगा। स्टेट रैंक कब तक आ सकता है? बहुत ही जल्द आपको, ठीक है, गुड न्यूज़ मिलेगी। और क्या जिसका जिस सब्जेक्ट से ऑनर्स होता है सब स्कूल में वही पढ़ाने को मिलेगा? जैसे मेरा इकोनॉमिक्स ऑनर्स है, क्या ये सारी? देखिए अगर आप deled करते वन टू फाइव में आते हैं ना तो यहाँ कोई दिक्कत नहीं होती है, यहाँ सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं पूछा जाता। deled FEES कितनी है? प्राइवेट कॉलेज के इकतालीस हज़ार एक साल की, दूसरे साल भी इकतालीस हज़ार देना पड़ेगा। सरकारी कॉलेज के दस हज़ार दो सौ पहले साल, दूसरे साल भी दस हज़ार दो सौ। कुछ नहीं होने वाला भाइयों, 2024 में एडमिशन नहीं होगा, सत्रह दो हज़ार पच्चीस से लगेगा। नहीं नहीं, आपका बैच हमेशा 2024 ही रहेगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। एडमिशन आपका 2026 में होगा तो भी आप 2024 बैच के स्टूडेंट होंगे। बाकी इतना ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए, 12 दिसंबर, ठीक है, से क्लासेस होनी थी, देखते हैं। सर फिर कब आएगी काउंसलिंग? आप रोज़ ऐसी वीडियो बनाते हैं, डायरेक्ट बताओ ना कब लगेगी, कितने दिन के बाद लगेगी, आप कुछ डायरेक्ट बताते नहीं हो। देखिए उसका रीज़न क्या है कि मामला कोर्ट में है, ठीक है। तो उसके लिए देखिए अगर आपको कोर्ट को बेहतर तरीके से समझना है तो एक बार आप कोर्ट केस में फंस के देखिए, ठीक है। जब आप पर कोई आरोप लगेगा, जब आप कोर्ट जाएंगे तब आप जानेंगे कि आखिर लेट क्यों होता है। हम लोग ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की एक एक पैरवी, जी हाँ, यूट्यूब पर लाइव बताया है आपको कि कैसे क्या होता है, कैसे सुनवाई चल रही थी, कैसे मामला सिंगल बेंच गया, डबल बेंच गया, सुप्रीम कोर्ट गया, उसके बाद क्या क्या हुआ, ठीक है। ओबीसी से 230 है, थोड़ा मुश्किल रहेगा। सर मेरा एग्जाम दो साल में कितनी बार होता है? जी हाँ, एग्जाम दो साल में टोटल चार बार होता है आपका, first semester, second semester, third semester, fourth semester. ये अच्छा सवाल था। पहला सेमेस्टर 800 नंबर का होगा, दूसरा भी 800 नंबर का होगा, तीसरा भी 800 नंबर का होगा, चौथा भी 800 नंबर का होगा। पहले सेमेस्टर में दोस्तों आप एक से पाँच के बच्चों को टीचिंग करेंगे यहाँ पर ये, और फोर्थ सेमेस्टर में छः से आठ के बच्चों को पढ़ाएंगे बस। सर दो सौ चौंतीस बन रहा है, एससी कैटेगरी है, आराम से आपको सरकारी कॉलेज मिलेगा। क्या मेरा एडमिशन हो सकता है?
आपका सवाल क्या है? सर मेरा एक सौ बानवे है। जी हाँ, हैंडीकैप है तो आराम से आपको मिल जाएगा। सर काउंसलिंग दिसंबर में होगा क्या? जी हाँ, अब इस महीने नहीं हो पाया तो नेक्स्ट मंथ पूरी उम्मीद है कि सब कुछ अगले महीने होना चाहिए। ठीक है, बाकी छात्रवृत्तियों को लेकर परेशान नहीं होना, थोड़ी सी गुड न्यूज़ थी, आप अपने दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। स्टेट रैंक का रिजल्ट 2023 पिछले साल का ही है, 2024 का भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा, लेकिन इस बार जो ये रैंक आई है ये उत्तर प्रदेश के बच्चों की पिछली बार थी। इस बार जब अदर स्टेट के बच्चे सम्मिलित थे तो देखते हैं कैसे स्टेट रैंक को जारी किया जाता है, क्योंकि अदर स्टेट के बच्चों को सेकेंड राउंड में काउंसलिंग की बात हुई थी। शुरू में यही तो हो रहा था ना कि पहले यूपी के बच्चों को मौका मिलेगा, तो रैंक में हो सकता है कुछ बदलाव करके मिले। ठीक है, ये देख सकते हैं पिछली बार 231 नंबर पर सरकारी कॉलेज और 232.4 जो भी था, तो यहाँ पर कोई कॉलेज नहीं। दोनों बच्चे जनरल कैटेगरी के थे। इस बच्चे ने होशियारी करके ईडब्ल्यूएस बनवा लिया, इस बच्चे ने ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं बनवाया। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों फॉर्म जब आप इस साल भरे 2024 का, तो जो फाइनल प्रिंट है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों ये विज्ञप्ति लगेगी काउंसलिंग में। दोस्तों एक से बीस हज़ार के रैंक को बच्चों को पहले मौका, बीस हज़ार एक से लेकर अस्सी हज़ार, फिर अस्सी हज़ार एक से लेकर डेढ़ लाख और एक लाख पचास हज़ार एक से लेकर दो लाख चालीस हज़ार, इस तरह बच्चों को काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का भी मौका दिया जाएगा। ठीक है, उसके बाद DElEd प्रवेश 2021 या 2024 इस साल कौन कौन से आवश्यक डॉक्यूमेंट्स हैं, अलॉटमेंट लेटर जो कि दस हज़ार पेमेंट के बाद मिलता है, आवेदन पत्र का प्रिंट आउट ये वाला, ठीक है, ये लगेगा, ये तो लगेगा ही लगेगा। ठीक है, उसके बाद हाई स्कूल इंटर ग्रेजुएशन का रिजल्ट और सर्टिफिकेट। ग्रेजुएशन में जैसे आपकी डिग्री नहीं है तो प्रोविजनल प्रमाण पत्र से काम चलेगा। निवास लगेगा, जाति लगेगा, पहचान हेतु आवेदन पत्र में अंकित विवरण के अनुसार व्यक्तिगत पहचान पत्र, आधार कार्ड लगेगा, शपथ पत्र लगेगा, बस। पैन कार्ड नहीं बना तो बनवा लीजिएगा, पैन कार्ड भी मांगा जा सकता है, वोटर आईडी, ठीक है, ये सारी चीज़ें कुछ ना कुछ तो होना चाहिए। बाकी ठीक है, वीडियो बहुत बड़ी हो गई है, तो आप लोग जो भी कमेंट करेंगे हम आपका रिप्लाई करेंगे। जो भी सवाल है आप पूछिए आराम से, परेशान बिल्कुल मत होइए, थोड़ा समय लग रहा है, ठीक है, थोड़ा लेट होता है। देखिए यार, शिक्षक बनने का पूरा प्रोसेस यही है, ठीक है, आप स्टार्टिंग से ही जान जा रहे हैं कि लेट लतीफ़ी कैसे होती है, काफ़ी बच्चे देर से समझते हैं, आप लोग को पहले ही मौका मिला है। कोर्ट वर्सेस सरकार, आपके मन में एक सवाल है कि यार सरकार चाहे तो आज ही सब कुछ कर सकती है क्या? ऐसा नहीं है, कोर्ट ज़्यादा पावरफुल है अपने देश में, ठीक है। करेक्शन होगा कि नहीं? नहीं होगा। फॉर्म में गलती हो गई इसको सुधारा नहीं जा सकता। डायरेक्ट एडमिशन ये काउंसलिंग के बाद होगा। हाँ, कुछ बच्चों का कहना ये था सर जी हमने कुछ प्राइवेट कॉलेज में पाँच हज़ार रुपये दे दिया, दस हज़ार रुपये दे दिया, हमारी सीट पक्की हो गई है, या हम क्या अब स्कॉलरशिप का फॉर्म भर दें, हमारा तो एडमिशन हो गया। ऐसा नहीं है, जब तक पीएनपी अपने तरफ से नोटिस जारी नहीं करती तब तक कुछ नहीं होता। वो कॉलेज वाले आपसे ऐसे ही पैसा ले ले रहे हैं और आप लोग ठीक है थोड़ा भोले हैं, नए हैं ना, इसलिए आप पैसा दे भी दे रहे हैं, ठीक है, सावधान रहिए। डायट कॉलेज की कट ऑफ क्या होगी सरकारी कॉलेज में 230 प्लस जनरल में, E W S O B C 225 plus, S C में 215 प्लस, बाकी में 200 प्लस, ठीक है। सेफ जोन रहेगा जनरल में 240 प्लस पर, 235 प्लस पर E W S O B C में, एस सी में 230 प्लस पर, बाकी में 210 प्लस पर, ठीक है। फिर मिलते हैं, स्टे कनेक्टेड।